मजबूरन उन्हें जाके किराने वाले से उधार लेके आना पड़ता है उसका उलाहना सुनते हुए। का माट साहब अभी ले पैसा ना आयल रहनी के, बोलता अखबारवा में देख ले रहनी हाथ ना पैसा मिलल हो। इतना शर्मिंदा होते हैं, कैसे जीते हैं ये हम जानते हैं। फिर भी सरकार को समझ नहीं आती। यही कुनबा है जो उनको सरकार में बने रहने को बने रहने देती है। अगर हम नहीं होंगे तो उनका चुनाव नहीं हो सकता है।
सारा काम करने के लिए पैसा है, बस शिक्षक जो ही अपना डिमांड करता है।
हम्म।
अगर हम अपने पेट पे अगर गमछा बांध लें, देहात में जो कहावत है कि पेट बांध के काम करना, तो नीतीश जी के लिए हम लोगों से बेहतर कोई नहीं है।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
बांका, सीतामढ़ी, पश्चिमी चंपारण सहित बहुत सारे जिले हैं जिन्हें नवंबर माह से ही वेतन भी नहीं मिला है। उनका ससमय वेतन दीजिए और साल में एक बार जैसे आप अपने लिए वेतन का व्यवस्था करते हैं, अलॉटमेंट करते हैं, उसी तरह से बिहार के शिक्षकों के लिए एक मुश्त साल भर का अलॉटमेंट जारी करिए ताकि बार बार महीना महीना उनको इंतजार नहीं करना पड़े।
हम लोग भगत सिंह को मानने वाले लोग हैं, कैसे संसद तक आवाज़ जाएगी वो भी हमको करने आता है।
हाँ।
एक तो सरकार हमसे पढ़ाने के सिवा और जितने तरह के गैर शैक्षणिक कार्य है वो कार्य करवाती है, और अगर हम उनसे वेतन मांग दें, अंतर्वेतन मांग दें, तो वो कहेंगे कि शिक्षक योग्य ही नहीं है।
हाँ।
वो कहेंगे कि शिक्षक पढ़ाना ही नहीं चाहते हैं, ये पढ़ाने के सिवा राजनीति करना चाहते हैं।
हम्म।
कि छात्रों के साथ साथ शिक्षकों को ससमय वेतन मिले और उनके वेतन की गारंटी समय पर हो, कम से कम ये न्यूनतम बात है, कम से कम इसको आप लागू करिए। तो कहते हैं हमको पूरा अलॉटमेंट ही नहीं आ रहा है, यानी कि बीपी हमको पूरा मांग ही नहीं रहा है कि हमको कितना चाहिए। तो हम कहाँ जाएं? हम सचिवालय में जाएं कि बीपी कार्यालय में जाएं या कि पढ़ाने के लिए स्कूल में जाएं? आज बाध्य होकर के हम यहाँ बैठे हैं और यह कह रहे हैं कि तीन साल से जो अंतर्वेतन है उसका भुगतान करिए।
उनके हेलीकॉप्टर में तेल भरा रहा है, तरीके तरीके की योजनाएं चल रही हैं, लूट खसोट की सारी योजनाएं चल रही हैं।
जिंदाबाद, जिंदाबाद,
बैनर
पूरी करो, पूरी करो, ले लेंगे। करना होगा, करना होगा, जवाब दो, जवाब दो, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। जिंदाबाद, जिंदाबाद, जवाब दो, जवाब दो, जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। न प्रशिक्षित शिक्षकों का तीन साल से एरियर बकाया क्यों? नीतीश सरकार जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो।
नीतीश जी के हेलीकॉप्टर में अगर तेल बचा हो तो वो आकर देख लें कि तिरपाल पर बैठे शिक्षक यहाँ क्या मांग रहे हैं। उनके बेटा उस हेलीकॉप्टर में तेल भरवाते हैं कि नीतीश जी अपने निजी वेतन से, ये हमको नहीं पता है, लेकिन आपके शिक्षकों के पास वेतन क्यों नहीं पहुंच रहा है? अगर आपके पास इस बात का जवाब नहीं है तो भाई साहब आपको मुख्यमंत्री पद पर बैठने का कोई अधिकार नहीं है। आपकी पुलिसिया फौज को जितना मन लगता है शराब को ढूंढने में, आपकी पुलिसिया फौज को ये टास्क दिया जाए कि जाकर उन शिक्षकों को ढूंढिए जिनका वेतन क्यों नहीं समय पर मिल रहा है, तो हमको लगता है कि उनका इस्तेमाल सही तरीके से किया जा सकता है। बाकी यहाँ उठाकर कैमरा दिखाइए, शिक्षक लोग तिरपाल पर बैठे हुए हैं और हम जब ये कहते हैं कि पढ़ेगा बिहार तभी बढ़ेगा बिहार, तो हमको हंसी इसीलिए आता है क्योंकि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी समाज सुधार अभियान में समाज को बुलाते नहीं है और जब शिक्षक विद्यालय में पढ़ाने जाता है तो कभी उसका नियुक्ति नहीं होता है और कभी उसको समय से पैसा नहीं मिलता है। इसका जवाब कौन देगा हमको नहीं पता है। हम नीचे बैठकर अपना काम कर रहे हैं और सोचे कि शिक्षकों से बात करके उनसे ये पूछ लिया जाए कि भाई साहब आप लोगों को पढ़ाने का मन नहीं है कि नीचे आकर बैठने में ज्यादा मजा आता है। तो क्या दिक्कत है सर, क्या नाम है आपका?
जी मार्कंडे पाठक, टेट स्टेट उटीन।
तो आप पढ़ाना चाहते ही नहीं है क्या?
हम लोग तो पढ़ाने के लिए बेचैन हैं। एक तो सरकार हमसे पढ़ाने के सिवा और जितने तरह के गैर शैक्षणिक कार्य है वो कार्य करवाती है, और हमारे जो अभ्यर्थी हैं लाखों लाख, जो वर्षों से T T S T T qualify करके सड़कों पर भटकते हैं, अगर वो नियुक्ति के लिए जाएं तो उन पर लाठी मिलता है।
हाँ। अच्छा। हम्म। हाँ।
अगर वो नियुक्ति का किसी तरह से काउंसलिंग हो जाए तो उनका जो है सर्टिफिकेट नाम पर वर्षों तक जो है सो रोका जाता है नियुक्ति पत्र।
हाँ।
नियुक्ति पत्र मिलने के बाद उसके सत्यापन के नाम पर महीनों तक विद्यालय में योगदान करने से रोका जाता है। और जब इस सारी प्रक्रियाओं को झेल करके नियुक्त हो जाते हैं तो हमें पढ़ाने के सिवा और जितना तरीके का काम है वो करवा लिया जाए। और अगर हम उनसे वेतन मांग दें, अंतर्वेतन मांग दें, तो वो कहेंगे कि शिक्षक योग्य ही नहीं है, वो कहेंगे कि शिक्षक पढ़ाना ही नहीं चाहते हैं, ये पढ़ाने के सिवा राजनीति करना चाहते हैं।
हम्म।
तो नीतीश जी और बिहार के जितने शिक्षा पदाधिकारी हैं, आला अधिकारी हैं, उनसे हम कहना चाहते हैं कि राइट टू एजुकेशन और नई शिक्षा पॉलिसी को हमने पढ़ लिया है, आप भी पढ़ लीजिए। और उसकी मूल आत्मा है कि छात्रों के साथ साथ शिक्षकों को ससमय वेतन मिले और उनके वेतन की गारंटी समय पर हो। कम से कम ये न्यूनतम बात है, कम से कम इसको आप लागू करिए। हम दो तीन साल पहले सरकार के निर्देशों पर प्रशिक्षित हो गए। लगभग 50 से 60 हजार लोग बिहार के हैं ऐसे शिक्षक जो नव प्रशिक्षित शिक्षक हैं, 2019 के मार्च से पहले प्रशिक्षित हो गए। उनका अंतर्वेतन पचास हजार से लेकर के डेढ़ लाख रुपया तक बन रहा है और सरकार कह रही है कि मेरे पास पैसा नहीं है। आज हम यहाँ बैठे हुए हैं बीईपी कार्यालय में, या वही बीईपी कार्यालय है जहां से बिहार के शिक्षा सुधार के लिए, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए बड़े बड़े बजट पास किए जाते हैं और उसकी जितनी लूट हो सकती है पूरा लूट होती है। आप अगर किसी एक चीज की, चाहे वो बिल्डिंग का निर्माण हो, चाहे वो किताब वितरण का बात हो, चाहे वो छात्रवृत्ति पोशाक की बात हो, अगर उसकी न्यायिक जांच हो जाए तो इसमें सारे के सारे पदाधिकारी फंसेंगे। और यहाँ जितने पदाधिकारी हैं, एक आध लोगों को छोड़ दीजिए, तो सब अस्थायी हैं। उनकी योग्यता क्या है, वो कैसे आते हैं, कहाँ से उनको वेतन मिलता है, इसका कोई लेखा जोखा नहीं रहता है।
अंदर पूछे होंगे ना आप, क्या जवाब दिया वो लोग, वेतन क्या रुका हुआ है?
हम लोग जब जब पूछते हैं तो कहते हैं कि हमने बढ़ा दिया है, और जब वहां जाते हैं तो कहते हैं हमको पूरा अलॉटमेंट ही नहीं आ रहा है, यानी कि बीपी हमको पूरा मांग ही नहीं रहा है कि हमको कितना चाहिए। तो हम कहाँ जाएं? हम सचिवालय में जाएं कि बीपी कार्यालय में जाएं या कि पढ़ाने के लिए स्कूल में जाएं? आज बाध्य होकर के हम यहाँ बैठे हैं और यह कह रहे हैं कि तीन साल से जो अंतर्वेतन है उसका भुगतान करिए। बांका, सीतामढ़ी, पश्चिमी चंपारण सहित बहुत सारे जिले हैं जिन्हें नवंबर माह से ही वेतन भी नहीं मिला है, उनका ससमय वेतन दीजिए। और साल में एक बार जैसे आप अपने लिए वेतन का व्यवस्था करते हैं, अलॉटमेंट करते हैं, उसी तरह से बिहार के शिक्षकों के लिए एक मुश्त साल भर का अलॉटमेंट जारी करिए, ताकि बार बार महीना महीना उनको इंतजार नहीं करना पड़े। साथ ही जो बिहार के अंदर में हमारी जो सेवा शर्त है, हमारी जो नियमावली है, हमें प्रमोशन देने का, हमें प्रधानाध्यापक बनाने का, उनको लागू करवाइए। पुरुष शिक्षकों को भी स्थानांतरण की व्यवस्था दीजिए और स्थानांतरण की प्रक्रिया पुरुष, महिला और विकलांगों के लिए अविलंब चालू करिए। आपके आईएएस, आईपीएस और जो बिहार बिहार बीपीएससी के पदाधिकारी हैं, उनका ट्रांसफर किसी भी महीने में होते रहता है, सालों भर हो रहा है। ऑफिस में बैठ करके पैसा का लेन देन कर दो और उनका ट्रांसफर करा दो। लेकिन बिहार के शिक्षक बरसों से लड़े, उनके लिए स्थानांतरण नियमावली बनी, लेकिन आज उस स्थानांतरण नियमावली के बने हुए दो साल होने जा रहे हैं। लेकिन जब आप उनसे पूछिए तो कहते हैं तुरंत जो है इसका हो गया है, सत्यापन हम लोगों ने ऑनलाइन कर लिया है और तुरंत अब हम लोग वेरिफिकेशन करके इसका अप्लाई शुरू करवा देंगे। लेकिन ये प्रक्रिया कब शुरू होगी, कब हमारा स्थानांतरण होगा, इसकी गारंटी नहीं है। तो हम कहना चाहते हैं कि हम तभी पढ़ाएंगे जब हम संतुष्ट होंगे, हम मानसिक रूप से, आर्थिक रूप से संतुष्ट होंगे, तभी हम अपने बच्चों को विद्यालय में संतुष्ट कर सकते हैं। नहीं तो यहाँ पर बैठ करके और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के जो चेयरमैन हैं उनसे आप विज्ञापन दिलवा दीजिए अखबारों में और बड़ा बड़ा फोटो छपवा लीजिए कि सबसे पहले हमारा परीक्षा हो गया, सबसे पहले रिजल्ट आ गया, बिहार टॉप कर गया और बच्चों की पढ़ाई कितनी हुई, शिक्षकों का वेतन मिला कि नहीं मिला, इसकी गारंटी नहीं। मार्कंडे पाठक, प्रदेश अध्यक्ष, स्टेट स्टेट उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ, बिहार।
इतना लगातार किसी नेता को हम बोलते हो नहीं देखे होंगे। इनको पानी पिलाइए। और नीतीश जी, अगर आपके किसी नेता, विधायक और मंत्री तक ये वीडियो पहुंचे तो इनको जेन्युइन में दिक्कत है, इनका इनका समाधान करना इन लोगों का बहुत जरूरी है। अश्विनी जी, हेलीकॉप्टर का फ्यूल बढ़ाने के लिए पैसा है, वेतन देने के लिए नहीं है।
सारा काम करने के लिए पैसा है, बस शिक्षक जो ही अपना डिमांड करता है, अगर हम अपने पेट पे अगर गमछा बांध लें, देहात में जो कहावत है कि पेट बांध के काम करना, तो नीतीश जी के लिए हम लोगों से बेहतर कोई नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
हम लोग एकदम उनके लिए सबसे सुपीरियर हैं।
हम्म।
जो ही हम लोग अपना डिमांड करते हैं, हम लोग अकॉर्डिंग टू लॉ बात करते हैं, उनको प्रॉब्लम होने लगता है और हम लोगों को नकारा घोषित कर देते हैं।
हम्म।
उनके हेलीकॉप्टर में तेल भरा रहा है, तरीके तरीके की योजनाएं चल रही हैं, लूट खसोट की सारी योजनाएं चल रही हैं। देखिए
यहाँ बैठने से हो जाएगा शांतिपूर्वक मानेगी सरकार, बात लगता है आपको?
तरी इतिहास रहा है तो तरीका दो तरीके होते हैं, एक गांधीवादी तरीके से, तो पहले गांधीवादी तरीका अपनाया जा रहा है।
इतिहास रहा है ना। हम्म। हम्म। हाँ।
अगर सरकार इससे नहीं मानी तो हम लोग हम लोग भगत सिंह को मानने वाले लोग हैं, कैसे संसद तक आवाज़ जाएगी वो भी हमको करने आता है।
हाँ, तो मुन्ना भाई बनेंगे आप लोग। हाँ। एक भाई साहब यहाँ भाषण दे रहे थे, आइए ना सर, आइए ना, बोल रहे थे ही भाषणवा में कि हम राजनीतिक बात नहीं करना चाहते हैं, क्या दिक्कत है?
नहीं, दिक्कत कुछ नहीं है। कहने का अर्थ है कि हमें कोई दल, मैं किसी दलदल में हूं नहीं, तो फिर मैं राजनीति क्यों करूं?
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
लेकिन हाँ, जहां तक बात है, अगर हमारी कोई समस्या है तो वो तो मैं मांगूंगा ही, मानना ही पड़ेगा।
क्या मानेगी सरकार?
कैसे नहीं मानेगी?
पिछली बार शायद आप ही लोग ग्रुप को बहुत मारा गया था, मतलब दो पाँच छह साल पहले की बात है। अश्विनी जी याद होगा वो।
क्या करेंगे?
हाँ।
कहने का अर्थ है कि सरकार के पास कितनी है, अरे दम कितनी, कितनी दम है सरकार के पास, वो आजमा के देख ले, फिर मारेगी पीटेगी, उससे ज्यादा वो कर क्या सकती है?
हाँ। हम्म हम्म। नवंबर से वेतन नहीं मिलना है तो बहुत दुखदाई है जी, पांच महीना हो गया।
अब क्या कहिएगा, सरकार की यही नीति है, ये समझ में नहीं आती है कि कौन सी नीति है, ये नीति निर्णायक कौन है उनके, उनके बगल में कौन बैठते हैं। शिक्षा मंत्री, माननीय शिक्षा मंत्री, वो तो आते हैं मीडिया पे, वो प्रेस में आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट में, वो जब भी आते हैं वो तो इतनी लंबी लंबी जुमले उनके होते हैं, लगता है कि शिक्षकों का सारा कष्ट हरण हो गया है, दुख हरण हो गया है, यही दुख हरता है उनके, साक्षात हनुमान है ये। लेकिन पता चलता है कि नहीं, ये तो सिर्फ जुबानी बाण है इनकी, जो चला देते हैं और शिक्षक खुश हो जाते हैं, प्रफुल्लित हो जाते हैं कुछ क्षण के लिए, लेकिन पता तब चलता है जब उन्हें मासिक वेतन ससमय नहीं मिलता है और उनके बच्चे भूख से बिलखते हैं, मजबूरन उन्हें जाके किराने वाले से उधार लेके आना पड़ता है उसका उलाहना सुनते हुए। का माट साहब अभी ले पैसा ना आयल रहनी के, बोलते अखबारवा में देख ले रहनी हाथ ना पैसा मिलल हो। हम कितना शर्मिंदा होते हैं, कैसे जीते हैं ये हम जानते हैं, फिर भी सरकार को समझ नहीं आती। यही कुनबा है जो उनको सरकार में बने रहने को बने रहने देती है। अगर हम नहीं होंगे तो उनका चुनाव नहीं हो सकता है, कोई भी सरकारी कार्य नहीं हो सकता है।
हम्म। हाँ।
जो भी सरकारी कार्य करते हैं वो शिक्षक करते हैं, बिना किसी लाभ के, बिना किसी अतिरिक्त लाभ के। जो हमारा मासिक वेतन है उसी नियत वेतन पे हम सारे कार्य करने को तैयार रहते हैं, कमरकश के तैयार रहते हैं। लेकिन फिर भी पता नहीं सरकार को कौन सा बैर है, माननीय नीतीश कुमार को कौन सा बैर है, शायद वो पत्नी वाला बैर हम ही से निकालते हैं।
क्या नाम है आपका?
रुमित रोशन, रुमित रोशन।
जी ये रुमित रोशन जी थे। मेरा नाम prashant rai है। एक बार शिक्षकों को फिर से दिखा दीजिए, क्योंकि अगर ये लोग आकर नीचे बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं तो सरकारों को इनकी बातें सुननी चाहिए। हम जब भी सीना चौड़ा करके ये कहते हैं कि बिहार का शिक्षा व्यवस्था चौपट हो गया है, शिक्षक नहीं है, लेकिन इसलिए हमें लगता है कि अगर सरकार इस पर ध्यान नहीं देगी तो ये लोग ऐसे ही हल्ला करेंगे, आपका स्कूल बंद रहेगा। और आप जब कहते हैं कि बिहार पढ़ के बिहार बढ़ जाएगा, तो ऐसा कभी हमको लगता नहीं है कि धरातल पर कभी संभव हो पाएगा। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।